तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? मैं बताना चाहूँगा अभी जो है एक बड़ी वैकेंसी की जानकारी मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ, जो कि शिक्षक नियुक्ति नियमावली 2022 की जो है आ चुकी है, जिसमें टोटल जो है बड़ी वैकेंसी है। बिल्कुल दोस्तों उनतीस हज़ार एक सौ पचहत्तर शिक्षकों की भर्ती आ चुकी है। बिल्कुल दोस्तों, इसमें जो है सहायक आचार्य जैसे कि वन टू फाइव क्लास और सिक्स टू एट क्लास की जो है भर्ती आ, आ चुकी है। जिसमें आपको वीडियो में बताऊंगा कि मुख्य परीक्षा में कौन कौन से अभ्यर्थी भाग ले सकते हैं, जिन्होंने टीईटी पास किया है क्या उनके लिए क्वालिफाइड कर सकते हैं या नहीं। ये सारी जानकारी के लिए हमारे साथ अंत तक बने रहे ताकि आपको पूरी जानकारी जो है डिटेल से मिल सके। दोस्तों वीडियो मिस ना करें, कोई भी स्किप ना करें ताकि आपको कोई भी जानकारी मिस ना हो चुके। ठीक है, तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगा, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेंगे ताकि आपको नोटिफिकेशन ऑन हो जाए और सारी जानकारी आपको समय टू समय मिलती रहे। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि टोटल जो है इसमें उनतीस हज़ार एक सौ पचहत्तर आचार्यों की नियुक्ति होनी है। इसकी जो है नोटिफिकेशन आ चुकी है। ये आपको जो है कल के डेट में जो है तेईस यानी कि तेईस मार्च को जो सॉरी तेईस तारीख को जो पेपर आई थी दैनिक जागरण की न्यूज़पेपर, उसमें ही आई, ये पेज नंबर सात पे आई हुई थी। ठीक है, ये न्यूज़ जिसमें कि आपको पूरी जानकारी मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ दिया गया है उनतीस हज़ार एक सौ पचहत्तर आचार्यों की होगी नियुक्ति। यहाँ दिया गया है दोस्तों कि किस ज़िले में किस विषय में कितने पद की वैकेंसी आई हुई है। ठीक है, जैसे कि कक्षा छः से आठ के लिए कुल इस डिस्ट्रिक्ट में इतने पद है, गणित विषय में इतने पद है, सामाजिक अध्ययन में इतने पद है और भाषा में इतने पद है। ठीक है, सभी जिलों की जो है अलग अलग दी गई है सीटें। जो जैसे कि दोस्तों बोकारो में जो है टोटल नौ सौ बासठ पीछे कक्षा छः से आठ के लिए कुल पद है, गणित एवं विज्ञान के लिए तीन सौ इक्कीस, सामाजिक अध्ययन के लिए तीन सौ इक्कीस और भाषा के लिए तीन सौ बीस पदें हैं। बिल्कुल दोस्तों, वहीं जो है दिया गया है कि राज्य के प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालयों में सहायक आचार्य में सृजित पचास हज़ार पदों में से उच्च प्राथमिक स्कूलों में उनतीस हज़ार एक सौ पचहत्तर पदों की नियुक्ति तीन विषयों में होगी। बिल्कुल दोस्तों, इसमें विषय जो दी गई है विज्ञान एवं गणित और सामाजिक अध्ययन तथा भाषा सम्मिलित है दोस्तों। ठीक है, और यहाँ सबसे बड़ी बात यहाँ मैंने जो यहाँ इस वीडियो पेपर में आज देखा कि पहले चरण में जो है पच्चीस हज़ार नौ सौ छियानवे पदों की होगी दोस्तों भर्ती। दोस्तों बिल्कुल दोस्तों पच्चीस हज़ार नौ सौ छियानवे पदों की पहली चरण में भर्ती होगी। उसके बाद दूसरी चरण में जो है पचास हज़ार जो बचते हैं पचास हज़ार दूसरे चरण में और दिए जाएंगे। जैसे यहाँ दिया गया है प्राथमिक शिक्षा निदेशालयों ने सभी जिलों में इन पदों को रोस्टर क्लियरेंस करने का को कहा है ताकि पहले चरण में पच्चीस हज़ार नौ सौ छियानवे पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू की जाए। जिले में इन पदों पर नियुक्ति की अनुशंसा भी मांगी गई है। कक्षा में एक से पाँच तक बीस हज़ार आठ सौ पच्चीस दोस्तों सहायक आचार्य के पदों पर जो है रोस्टर क्लियरेंस हो चुकी है, जबकि ग्यारह हज़ार पदों पर नियुक्ति की अनुशंसा सभी जिलों से मांगी गई है। यानी कि दोस्तों बातें करें तो इसमें जो है शिक्षक बहाली में जो है और बढ़ोतरी हो सकती है। ज़रूरी नहीं है कि अभी ये उनतीस हज़ार एक सौ।
पचहत्तर सहायक आचार्य के पदों का जो रोस्टर जो क्लियरेंस हुआ है उतने ही है। वैकेंसी तो बहुत है, लेकिन तो अभी जो है फिलहाल उनतीस हज़ार एक सौ पचहत्तर शिक्षकों की बहाली की रिक्वायरमेंट आएगी। बिल्कुल दोस्तों, जबकि यहाँ दिया गया है कि चौदह हज़ार नौ सौ छियानवे पदों के लिए सभी जिलों की नियुक्ति की अनुशंसा मांगी गई है। बिल्कुल दोस्तों, ये एक बड़ी अपडेट है दोस्तों, ये एक बड़ी अपडेट है दोस्तों। इसको देखने के लिए जैसे कि ये इस वीडियो में मैं बता रहा हूँ कि पच्चीस हज़ार की वैकेंसी आ रही है, आ, अभी पहले चरण में बहाली होगी, उसके बाद जो बाकी बचेंगे चार हज़ार लगभग, वो दूसरे चरण में ये बहाली की जाएगी। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे इस वीडियो में बताया गया है, यहाँ पेपर में दिया गया है कि अभी जो है पच्चीस हज़ार नौ सौ छियानवे पदों पर जो है नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू की जा सके। ठीक है, जबकि चौदह हज़ार नौ सौ छियानवे लगभग पंद्रह हज़ार जो है अभी अनुशंसा मांगी गई है, तो इसमें जो है बढ़ोतरी हो सकती है। लगभग जो है माने तो पच्चीस हज़ार और दस पंद्रह चालीस हज़ार शिक्षकों की भर्ती आने वाली है। अभी फ़िलहाल उनतीस हज़ार एक सौ पचहत्तर शिक्षकों की भर्ती आ रही है। ठीक है, और मैं जब ये पूरी डिटेल से क्लियर आ जाएगी वेबसाइट पे भी कि झारखंड की वेबसाइट पे कि किस प्रकार से फॉर्म भरा जाएगा एवं किस प्रकार से जानकारी मिलेगी, इसकी भी मैं एक वीडियो बताऊंगा ताकि आपको पूरी डिटेल से जो है वहां से बता पाऊंगा किस प्रकार से फॉर्म भर पाए, किसमें क्या क्लियरेंस है। ठीक है, और मैं एक ख़ास बात बता देता हूँ, देना चाहता हूँ कि इसमें जो है आप जिस भी कैंडिडेट का जो है JTET क्लियरेंस हो चुका है, उनके लिए दोस्तों बहुत ही सुनहरा मौका इस वैकेंसी में दिया जाएगा। ठीक है, तो अगली जानकारी के लिए आप हमारे साथ बने रहे, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको पल पल का न्यूज़ का अपडेट मिलता रहे। मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।